गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूँगा HEARTBURN के बारे में। जब HEARTBURN की मैं बात करता हूँ, इसका मतलब यह है कि खाने की नली या इस ये जो बोन है इसके पीछे जलन के बारे में। जो HEARTBURN है उसको बिल्कुल ध्यान से समझने की जरूरत है। इसका हार्ट से कोई लेना देना नहीं है। ये सीने में जो जलन होती है खाने की नली में, इसे HEARTBURN कहा जाता है। जो HEARTBURN है वो एक सिम्टम है। HEARTBURN वास्तव में बीमारी का नाम नहीं है। जो HEARTBURN है वो बहुत सारे कंडीशंस में आ सकता है। HEARTBURN बहुत सारे कारणों से आ सकता है, लेकिन फिर आपको ध्यान देने की जरूरत है कि HEARTBURN एक सिम्टम है, ये बीमारी का नाम नहीं है। इनफैक्ट खाने की नली में कोई भी चीज डिस्टर्ब करती है, डिसरप्ट करती है तो आपको HEARTBURN महसूस होगा। कोई भी चीज यहां के इसको इरिटेट करती है तो आपको जलन का सेंसेशन आएगा या HEARTBURN एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि HEARTBURN एक सिम्टम है। जब भी खाने की नली की जो सतह है वो डायरेक्टली इरिटेट होती है तो HEARTBURN आएगा। खाने की थैली से एसिड ऊपर की तरफ आया तो खाने की नली की लाइनिंग इरिटेट होगी, HEARTBURN महसूस होगा। खाने की थैली से खाना ऊपर की तरफ आया या रिगर्जिटेट हुआ तो खाने की नली की जो सरफेस है वो इरिटेट होगी, तो आपको HEARTBURN का एक सेंसेशन आएगा। नाउ जो खाने की नली और खाने की थैली के बीच में एक वाल्व है, ये वाल्व अगर लूज हुआ तो एसिड बार-बार खाने की नली में आएगा। अगर ऐसा आएगा तो ये जो सतह है वो इरिटेट होगी, HEARTBURN आपको महसूस होगा। अगर ये लूज है तो खाना ऊपर की तरफ आएगा तो भी आपको HEARTBURN महसूस होगा। नाउ अगर खाने की जो नली है उसमें कोई प्रॉब्लम है जिसके चलते खाने की नली के पेरिस्टालसिस गड़बड़ है, तो भी खाने की थैली से एसिड ऊपर की तरफ आएगा और खाने की नली का क्लियरेंस प्रॉपर नहीं होगा तो भी आपको HEARTBURN की प्रॉब्लम आएगी। ऐसे ही खाने की जो थैली है उससे आगे बढ़ने की जो प्रोसेस है वो अगर स्लो है, जैसे डायबिटीज में गैस्ट्रोपैरेसिस हो जाती है, तो किसी भी कारण से खाने की जो थैली है उसे आगे बढ़ने की प्रोसेस स्लो है, तो जो खाने की थैली के कंटेंट्स हैं वो प्रेशर देके कभी-कभी खाने की नली में चढ़ने की कोशिश करते हैं, और अगर इस प्रोसेस में ऊपर की तरफ आया कंटेंट तो आपको HEARTBURN का सेंसेशन आएगा, अगर खाने की थैली से आगे बढ़ने की प्रोसेस स्लो है तो। पहले भी वीडियोस में बात, मैंने बात की कि अगर आपको हाइटस हर्निया डेवलप हो गया है तो जो बर्निंग सेंसेशन है या HEARTBURN है is the most prominent symptom. तो जहाँ तक HEARTBURN का सवाल है उसे आप ट्रीट कैसे करते हैं? देखिए, ऑकेजनल HEARTBURN है, कभी-कभार होता है, कुछ भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप ओटीसी मेडिसिन लीजिए, आप अपने डाइट को ठीक करिए, आप लाइफस्टाइल मॉडिफाई कर, आई मीन मॉडिफाई करिए, इससे काम चलेगा। आपको किसी कंसल्टेशन की या डॉक्टर को दिखाने की जरूरत नहीं है। आपको जो इसके रीजंस हैं उसको एक बार नजर देख, से देखने की जरूरत जरूर पड़ेगी। इन द सेंस कि आपको सीने में जलन आई तो सबसे पहले देखिए कि कहीं कोई फूड आपने जो लिया है वो कल्प्रिट तो नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आपने कोई ऑयली फूड लिया, स्पाइसी फूड लिया, ग्रीजी फूड लिया, कार्बोनेटेड फूड लिया, कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो रीजन है जिसके चलते आपको acid reflux या इसमें HEARTBURN हुआ। नाउ द सेकंड इज, ऐसा तो नहीं कि आपकी कोई एक्टिविटी ऐसी है जो वास्तव में आपको HEARTBURN लेके आ रही है कि अभी आपने खाना खाया, अभी आप एक्सरसाइज करने निकल पड़े, तो strenuous exercise after taking meal वो आपको HEARTBURN लेके आ जाएगी। आपने देखिए कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने बहुत टाइट कपड़े पहने हुए हैं, बेल्ट भी बहुत टाइट बंधा हुआ है, तो आप खाना खाएंगे तो आपका जो एसिड है वो ऊपर की तरफ आएगा, आपको HEARTBURN डेवलप होगा। तो ऐसा तो नहीं है कि आप बहुत टाइट बेल्ट या टाइट क्लोथ्स पहन रहे हैं, विच इज द रीजन। ऐसा तो नहीं है कि आप कोई दवाई ले रहे हैं, वो डॉक्टर ने ही प्रिस्क्राइब की है, लेकिन वो आपका जो HEARTBURN है उसके लिए जिम्मेदार है। उन चीजों को देखने की जरूरत है। डाइट में जरूर देखिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप कोई इस तरह की चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं, पर्टिकुलरली द कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक हो, चाहे वो बियर हो, चाहे वो सोडा हो, ये सबसे ज्यादा जिम्मेदार होते हैं इस तरह के HEARTBURN लाने के लिए। तो अगर आपको लगता है कि फूड इज द रीजन, तो आपको क्या करने की जरूरत है? नंबर वन, एलिमिनेशन। अगर आपको लगता है कि इस चीज से HEARTBURN होता है, अलग करिए। Elimination is the first step. Reduction in the volume is the second step. कि आपको ऐसा लगता है कि मैं चार पूड़ियां खाता हूं तो जलन पड़ती है, तो दो खाइए। आपको लगता है कि दो में से भी प्रॉब्लम होती है तो एक खाइए, और उससे भी प्रॉब्लम है तो मत खाइए। तो elimination and reduction in the volume is the first step. And timing of the content, in the sense कि आप रात में खाते हैं ऑयली फूड तो जलन होती है, दिन में आप खाते हैं तो जलन नहीं होती है। तो आपको टाइमिंग देखने की जरूरत है, रात को अलग करिए, दिन में खाइए। Then it is the combination. कभी आपने देखा होगा कि आप कॉम्बिनेशन लेते हैं कि आप जो ना पराठा खाते हैं लेकिन टमाटर की चटनी के साथ खाते हैं तो जलन होती है, अकेला पराठा खाते हैं तो जलन नहीं होती है। इसका मतलब टोमेटो इज द कल्प्रिट। इसका मतलब यह है कि आपको कॉम्बिनेशंस देखने की जरूरत है कि किस कॉम्बिनेशन में आप खा रहे हैं जिसके चलते आपको HEARTBURN डेवलप हो रहे हैं। तो एलिमिनेट करें डाइट में से जो कल्प्रिट्स हैं, वॉल्यूम को रिड्यूस करें डाइट में जो कल्प्रिट्स हैं, जो टाइमिंग है और कंटेंट की देखें कि दिन में, दोपहर में, रात में कब प्रॉब्लम हो रही है। इन कॉम्बिनेशंस पे ध्यान देने का किस कॉम्बिनेशन में प्रॉब्लम हो रही है आपको। Now if the food is the reason तो ये तो काम करें, लेकिन अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो antacid is the first step जो आपको हेल्प दिलाएगा, और एंटासिड यूज करें, आपका काम चलेगा, HEARTBURN डिसअपियर हो जाएगा। आप अपने क्लोथ्स जो है ना उनको लूज करें, टाइट नहीं करें। एंड जो है खाना खाने के बाद तुरंत लेटे नहीं, थोड़ा सा वॉक करें, लेकिन कोई स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज ना करें। अगर आप स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल ज्यादा लेते हैं, उसको अलग करें, स्मोकिंग को बंद करें, तो HEARTBURN की जो समस्या है वो डेफिनेटली जो ना अलग हो जाएगी। <clears throat> जैसा मैंने पहले भी कहा कि अगर कोई मेडिसिन आप ले रहे हैं और ये HEARTBURN हो रहा है तो देखिए कहीं मेडिसिन तो नहीं रीजन है। अगर ऐसा है तो आप अपने डॉक्टर से बात करिए, एंड वो जो मेडिसिन है वो शायद उसमें कुछ मॉडिफिकेशन की जरूरत है, उसको करा के देखिए। तो जहां तक HEARTBURN का सवाल है, HEARTBURN वास्तव में सिम्टम है, HEARTBURN किसी बीमारी का नाम नहीं है। HEARTBURN आता तो इसीलिए है क्योंकि पेट से एसिड ऊपर की तरफ आ जाता है। ये जो ओकेजनल HEARTBURN होता है उसके लिए आपको डॉक्टर की या मेडिसिन की जरूरत नहीं है। उस ओकेजनल जो HEARTBURN है उसको आपको देखने की जरूरत है कि ये किस कारण से आपको डेवलप हो रहा है। In diet possibly is the most common reason, lifestyle factors are the most common reasons. उनको आप ध्यान से देखेंगे, डाइट में मॉडिफिकेशन करेंगे, आप इनमें एलिमिनेशन करेंगे डाइट में उन प्रोडक्ट्स को या उन चीजों को, उससे मैं समझता हूं कि सिम्टम्स चले जाएंगे। अगर सिम्टम्स नहीं जाते हैं तो फिर जो ना आपको सिर्फ ओटीसी प्रोडक्ट लेने की जरूरत है लाइक एंटासिड्स, उससे आपकी जलन खत्म हो जाएगी। अगर इसके बावजूद भी सीने में जलन बार-बार होती है, HEARTBURN बार-बार होता है, तो जरूर क्वेश्चन खड़ा हो जाता है कि कहीं आपको GERD तो नहीं है अंडरलाइन। अगर ऐसा है तो फिर डॉक्टर को कंसल्ट करने की जरूरत है। But once in a while अगर HEARTBURN होता है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ lifestyle, diet and OTC medicine, ये तीन ही चीजें ऐसी हैं जो इस समस्या से आपको बाहर निकाल देंगी। अगर HEARTBURN को समझने में, उसके मैनेजमेंट को समझने में यह वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.